असलाम लेकूम तो यह question है crazy की जो book है function analysis की उसका question है page 64 पे question number 6 तो इसमें मैंने इस question का solution जो है वो provide किया है सबसे पहले x हमारे पास एक vector space है जो के consist करी order pairs of real numbers के और इसके उपर हमने 3 जो है वो define किया norm तो x का जो norm 1 है वो इस तरह define है x का जो हमने norm 2 लिया है वो इस तरीके से define है और x का जो norm infinity है उसकी definition यह है तो इन 3 को मैंने norm की condition के लिए fulfill की है इन 3 के लिए प्लास प्लास टू तो x किसी भी order pair का जो हमने norm 1 define किया वो इस तरह के जो भी उसके दो components होगे उन भी हम mod लेकर उनको add कर देगे हमने इसको norm शो करना है तो norm की वेपस चौर प्राप्टी है n1 क्या होगा हमने शो करना है कि यह जो norm है यह non-negative होगा फिर second में हमने शो करना है कि किसी element का norm 0 होने का मतलब है कि वह element itself 0 होगा n3 में हमने शो करना है कि alpha x scalar है into x जो के vector होगा तो it can be written as alpha mod into norm of x n4 में हमने triangle inequality प्रूफ करनी है x plus y norm is less than equal to norm of x plus norm of y तो norm के लिए हम यह चारो properties जो है वो फुल्फिल करेंगे अब x1 mod है तो x1 mod जो है वो non-negative आएगा आपके पास इसी तरह x2 जो है वो भी mod है तो यह भी non-negative होगा इन दोनों का अगर हम sum करें तो यह भी वह बस जो है वो non-negative होगा इसका मतलब है कि x का जो norm 1 है वो भी non-zero हो जाएगा तो यह n1 यहां पे fulfill हो जाती है n2 के लिए सबसे पहले हम लेके चलते हैं कि norm of x जो है वो equal to zero है अब x के जो norm की definition है वो x1 mod use कर लेंगे x1 mod plus x2 mod equals to zero अब यह दो non-negative number है और यह equal to zero आने का मतलब है कि x1 zero होगा और x2 भी zero होगा क्योंकि x एक order पे रहा है तो इसके अगर दोनों component zero है तो इसका मतलब है x जो है वो equal to zero आ जाएगा आपके पास तो यह n2 प्रूब हो गया n3 के लिए हम जो है वो ऐसे लिखेंगे alpha x norm और alpha जो है वो इसके x के दोनों component के साथ मतला जाएगा आ जाएगा alpha x2 तो इसकी definition use करेंगे alpha x1 mod plus alpha x2 mod यहांवे हम modulus की property लगाते है alpha 1 alpha mod x1 mod plus alpha x2 mod तो यह basically modulus की property हमने यूज की kb mod equal to a mod into b mod अब alpha mod बार ले लें तो अंदर आ जाएगा bracket में x1 का mod plus x2 का mod और यह basically x के जो norm 1 है उसकी definition है तो यह n3 improve हो गए आपके n4 के लिए हमने दो order pair लेने एक x order pair रहे एक y तो इसको simplify कर लेते हैं हम x basically हमारे पास है x1 x1, x2 y है y1, y2 तो इन दोनों का sum जो corresponding components है void हो जाएंगे x1 plus y1 आ जाएगा और x2 plus y2 आ जाएगा यह जब हम definition लगाएंगे यहां पर तुम्हें पास आ जाएगा x1 plus y1 mod plus x2 plus y2 mod तो इस रियल नमबर इनका triangle quality लगा लेंगे x1 mod plus y1 mod इसी तरह दूसरे पर भी हमारे पास triangle quality आ जाएगे x2 mod plus y2 mod तो यह क्योंके real number ने रियल नमबर में triangle quality जो है hold करती है तो यहां पर हमने triangle quality apply कर दी अब commutative log n जाएगे real number commutative log लगाएंगे x1 mod plus x2 एक जगा कर लें और जो y वाली terms हैं वह हमने एक जगा कर ली x1 mod plus x2 mod यह basically x के norm 1 की value है और y1 mod plus y2 यह y के norm 1 की value है यहां से show हो गया x plus y norm 1 less than equal to x norm 1 plus y norm 1 अब हमें core norm given है x को जिसको हमने 2 के साथ denote किया है तो इसमें आपने square pair है उसका norm इसला ही है x1 का square plus x2 का square all square root अब हमने इसके लिए जो norm की मारे पास conditions है 4 उनको check करना है यह उनको show करना है यह चारो condition आपने इसके लिए fulfill करवानी है सबसे पहले n1 x1 का square तो यह non-negative हो का इसी तरह x2 का square यह दोनों number non-negative है तो इनका sum होगा वो भी हमाने पास non-negative आएगा और अगर हम इनका square root ले लें दोनों side पे तो 0 का square root तो 0 हो जाएगा और left hand side पे x1 का square plus x2 का square square root यह किसके equal है यह basically x के norm 2 की value है तो यहां से show हो गया x का norm 2 जो है greater than equals to 0 आगा and 2 के लिए x norm 2 is equals to 0 ले लें आप इसकी definition जूज करते है norm 2 की जो किया x1 का square plus x2 का square all square root equals to 0 किसी number के square root होने 0 होने का 0 होने का मतलब है कि वह number ही 0 है तो इसका मतलब है x1 का square plus x2 का square equal to 0 अब लेफटर साइड पे दो terms का square है और राइट साइड पे 0 है तो इसका मतलब यह दोनो terms ही 0 है x1 भी 0 हो गया और x2 भी 0 हो गया तो यहां से show हो गया x is equal to 0 n3 के लिए हम लेंगे alpha into x तो alpha जो है x1 के साथ भी multiply हो जाएगा alpha x2 के साथ alpha x1 का square, alpha x2 का whole square square root square open कर लेते हैं किया जाएगा alpha square x1 का square plus alpha square into x2 square root alpha square कामल ले लें x1 का square रह जाएगा bracket में और x2 का square power 1 by 2 square root को हम यह power को अलग लग कर लेते हैं alpha का square 1 by 2 x1 square plus x2 square power 1 by 2 square square से cancel, square root extract की है तो इसलिए यहां पे alpha की पर बहुर लगेगा n4 के लिए आप दो order pair लेंगे whole power 1 by 2 तो आप मिंकॉस्कीन क्वालिटी लगाते हैं तो आजएगा i waves from 1 to 2 x2 square whole power 1 by 2 वह जी तरह second term जो आजएगी वह आजएगी yi square power 1 by 2 यहां पे हमने basically मिंकॉस्कीन क्वालिटी apply की है मिंकॉस्कीन क्वालिटी की general form जो है मैं यहां पे लिख रहा हूं तो यहां पे हमने p को 2 use किया तो यह हम इसको expand कर लेते हैं तो x1 mod square plus x2 mod square whole power 1 by 2 second term में आजएगा y1 mod square plus y2 mod square whole power 1 by 2 तो यह basically मैं पास x का norm 2 की value है और इसी तरह यह y के norm 2 की value है तो जब हम इनको combine करेंगे left और right side को तो मैं पास आजएगा x plus y norm 2 as then equal to x norm 2 plus y norm 2 x के norm infinity commonista define किया कि basically maximum value of x1 mod and x2 x1 mod x2 mod की maximum value होगी x का infinity norm की value आएगी n1 में x1 mod और x2 mod these are non negative numbers तो इसलिए इनको maximum होगा वह भी क्या होगा हमारे पास एक non negative number आजएगा तो यहां से यह शो हो जाता है कि x का जो norm infinity है वह भी हमारे पास non negative number होगा n2 में हमारे पास है x कि norm infinity की value equal to zero होने का मतलब है इनके जो maximum value maximum value है अब यह modulus है और equal to zero होने का x1 का mod भी zero होगा और x2 का भी mod होगा और mod equal to zero होने का मतलब है कि वह number ही zero के उकल है यानि x1 equal to zero and x2 is equal to zero और यहां से यह show हो जाता है कि x जो है वह basically बार पास zero आ जाएगा n3 n3 में हम alpha laling scalar alpha into x x equals to यह norm infinity की जो हम definition लगा लेते है maximum of alpha x1 mod alpha x2 mod तो अब हम mod को split कर लेंगे तो alpha mod आ जाएगा x1 का mod आ जाएगा इसी तरह alpha बाहर और x2 का mod आ गया alpha को हम set से बाहर ले आते हैं alpha mod बाहर आ गया और बाकि maximum है वो हमारा x1 का mod आ जाएगा और x2 का mod यह क्यूंके maximum हमने इनके लिए define किया है और यह जो है यह x के norm infinity की value आ जाएगी तो n3 जो है वो फुल्फिल हो गया n4 के लिए मैं पास दो order पे रहेंगे x प्लस y तो इन में again जो पहला component होगा x1 प्लस y1 mod आ जाएगा और दूसा आ जाएगा x2 प्लस y2 mod तो इसमें हम x1 प्लस y1 mod पे triangle quality लगा ले तो x1 का mod y1 का mod इसी तरह next में आ जाएगा x2 का mod प्लस y2 का mod इसको हम ऐसे लिख सकते हैं sum of यह maximum एक real number होते है यह triangle quality हमने apply की maximum एक real number होता है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं basically हम ऐसे लिख लेंगे maximum x1 mod x2 mod प्लस maximum y1 mod y2 mod पहला जो है वो यह जो value है यह है x की infinity norm की value है और दूसरी है y की infinity norm की value तो इनको जब हम join करेंगे तो मैं पस यह triangle inequality जो है वो fulfill हो जाएगी वीडियो को like करें channel को subscribe करें वीडियो देखने का शुक्रिया झाता